हमारे स्वर्गीय पिता, हम आपकी वफादारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं। हमें इकट्ठा करो और हमारे हृदय आज तेरा वचन सुनने के लिए तैयार हैं। पिता, हम प्रार्थना करते हैं, जैसा कि हम आपके सामने स्वीकार करते हैं कि हम में बहुत सारी कमियाँ हैं हमारे अपने जीवन में। मुझे हमारे जीवन को प्रतिबिंबित करने दो आपके वचन पर। पिता, हम प्रार्थना करते हैं कि आप हमें पवित्र बनने में मदद करें और पवित्र बनो और पवित्र हो जाओ केवल आपके वचन की शक्ति से। यही हमारी एकमात्र आशा है, खास करके आपका शिलोह। कल होने वाली तेईसवीं महासभा की तैयारी चल रही है। पिता, हम आपसे प्रार्थना करते हैं कि आप हमारे हृदयों को शक्तिशाली रूप से ताकि हम एकमत हो सकें सही तरीके से तुम्हारे साथ, ताकि जैसे ही हम हैं आपके साथ सही तालमेल बिठाकर हम आशीर्वाद के सच्चे चैनल बन सकते हैं जिसके माध्यम से आपका आशीर्वाद मिल सके। हम यह सब हमारे उद्धारकर्ता यीशु मसीह के अनमोल नाम में तथास्तु। ठीक है, इसलिए पिछली बार जब हमने जाँच की थी विशेष परिधान जो परमेश्वर ने अपनी दुल्हन के लिए तैयार किया है, है ना? और हमने विशेष रूप से देखा विशिष्ट, और यह वास्तव में इस विशेष परिधान के लिए उबलता है जिसे कहा जाता है दजित चिट। और यह विशेष परिधान पर टिप है ना, यह संख्या संख्या 613 दर्शाती है भगवान का कानून, है ना? और कैसे परमेश्वर चाहता था कि हम इस वस्त्र को हर समय पहने रहें ताकि हम इसे अपने दिलों की राह पर चलने से रोक सकते हैं, हमारी अपनी आँखें और हमारा अपना लालच। ठीक है, और अंत में हमने जाँच की कि वह विशेष परिधान वास्तव में कैसा है, के अलावा अन्य कोई नहीं। हमारा पवित्र वस्त्र अंत समय में पहनने के लिए वह है यीशु मसीह। यह परिधान हमारे प्रभु यीशु मसीह या द्वारा यीशु मसीह को वस्त्र के रूप में पहनकर रखने का एकमात्र तरीका है। खुद को शुद्ध एक व्यक्ति जैसा हमारी शादी में हमारे विभाग में छाया कहा जाता है, या हमारे कार्यस्थलों में, और हमारे राष्ट्र के लिए और बाकी दुनिया के लिए। पवित्रता का यह आंदोलन वास्तव में हमसे शुरू हो। तथास्तु। तो आज हम सुसमाचार विस्तार पर चर्चा करेंगे और इस कानून का उल्लंघन करने वालों का क्या हश्र होगा, उन्हें किस तरह के परिणाम भुगतने होंगे, और सातवें पर इस अध्ययन के निष्कर्ष के रूप में मुक्तिदायक ऐतिहासिक अर्थ भी संशोधन। तो आइए तीसरे बिंदु पर चलते हैं, व्यभिचार की अवधारणा का सुसमाचारीय विस्तार। अब व्यभिचार की अवधारणा का विस्तार करते हुए यीशु ने स्पष्ट किया कि व्यभिचार का सिर्फ शारीरिक कृत्य ही नहीं, लेकिन कामुक विचार मन में रखना यह भी व्यभिचार है। दूसरे शब्दों में कहें तो उन्होंने कानून के दायरे का विस्तार किया है को हमारे दिल। मत्ती अध्याय में वह कहता है पांच श्लोक सत्ताईस से अट्ठाईस।
आप सुना है कि कहा गया था कि तुम व्यभिचार मत करो, मूसा की दस आज्ञाओं के अनुसार। यहाँ यीशु कहते हैं, परंतु मैं तुमसे कहता हूं, जो कोई भी स्त्री को वासना की दृष्टि से देखता है, उसने अपने मन में उसके साथ व्यभिचार कर लिया है। इसलिए शारीरिक संबंध के बिना भी जो कोई किसी स्त्री को या किसी स्त्री को किसी पुरुष को वासना की दृष्टि से देखता है और उसका दिल पहले ही व्यभिचार कर चुका है, तो यीशु ये बता रहे हैं कि यह हमारा हृदय है जो व्यभिचार को प्रेरित करता है। और मेरा मानना है कि यीशु उस दिल को वापस पाना चाहता है, उसे सही है, ठीक है, और व्यभिचारी व्यक्ति न बनो। इसलिए रेवरेंड इवान पार्क के अनुसार सातवीं आज्ञा जैसे ही वह निष्कर्ष पर पहुंचता है, कहता है कि यह सब दूसरे आगमन की तैयारी के बारे में है। हम दूसरे आगमन के लिए खुद को कैसे तैयार कर सकते हैं? यह सातवीं आज्ञा बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है। इसीलिए वह कहते हैं कि जैसे जैसे प्रभु का दूसरा आगमन निकट आ रहा है, सबसे पहले हमें दूर रहना होगा प्रलोभनों और लैंगिक अनैतिकता के पापों से। इसलिए बाइबल सबसे अच्छी सलाह देती है व्यभिचार से बचने के लिए क्या करें, और क्या आप जानते हैं कि क्या सलाह दी गई है? भाग जाना। बस भाग जाओ। आप इस पर काबू पाने के लिए पर्याप्त मजबूत नहीं होंगे। याद रखें कि यूसुफ को पोतीफर की पत्नी ने बहकाया था और उसकी प्रतिक्रिया उस स्थिति से भाग जाने की थी। यह उत्पत्ति अध्याय उनतीस में वर्णित है। तो यह तथ्य कि बाइबल हमें ऐसी परिस्थितियों से भागने या दूर भागने का निर्देश देती है, उन पर काबू पाने के बजाय, संकेत मनुष्य के लिए व्यभिचार करने के प्रलोभन पर काबू पाना कितना कठिन है, हमें यह स्वीकार करना होगा। तो आइए इन दो श्लोकों पर नजर डालें। प्रथम कुरिन्थियों अध्याय छह पद अठारह। मैंने न्यू लिविंग ट्रांसलेशन का उपयोग किया क्योंकि मुझे लगा कि यह यौन पापों से कोई भी अन्य पाप शरीर को इतना स्पष्ट रूप से प्रभावित नहीं करता जैसा कि यह करता है, क्योंकि व्यभिचार तुम्हारे अपने शरीर के विरुद्ध पाप है। दूसरे तीमुथियुस अध्याय दो पद तीन में भी फिर कहता है, भागो, ऐसी किसी भी चीज से दूर रहें जो जवानी की वासनाओं को उत्तेजित करती है। इसके बजाय धार्मिक जीवन, वफादारी, प्रेम और शांति का पीछा करें। उन लोगों की संगति का आनंद लें जो शुद्ध हृदय से प्रभु को पुकारते हैं। और मैं प्रार्थना करता हूं कि यह शिलोह बन जाए। सही? तो दूसरी बात, जैसे जैसे प्रभु का दूसरा आगमन निकट आ रहा है, हमें यह करना चाहिए। हमें अपने शरीर, आत्मा और मन को शुद्ध रखने का प्रयास करना चाहिए।
यहोवा के सामने निष्कलंक या दोष रहित रहो। अब हम अक्सर इस सच्चाई को नजरअंदाज कर देते हैं कि हमारा संपूर्ण अस्तित्व तीन तत्वों से मिलकर बना है। हाँ, हमारा शरीर और हमारी आत्मा, और तीसरा है आत्मा। धार्मिक लोग, सच्चे धार्मिक लोग ईश्वर के सच्चे लोग होते हैं, वे कभी भी आत्मा की उपेक्षा नहीं करते। हमारे अस्तित्व का सबसे बड़ा पहलू। इस दुनिया के लोग हमारे शरीर और शायद हमारी आत्मा पर भी बहुत ध्यान देते हैं, लेकिन आत्मा वाला भाग हमारे मनुष्य बहुत इस महत्वपूर्ण भाग को अनदेखा करना, क्योंकि बाइबल हमें बताती है कि हमारी आत्मा हमारे शरीर को स्वस्थ रखने के लिए पहले हमें समृद्ध होना होगा। हमारी आत्मा और हमारा मन स्वस्थ होना चाहिए। तीसरे यूहन्ना अध्याय एक पद दो में कहा गया है, प्रिय मित्र, आशा है आप कुशल मंगल हैं और आप शरीर से स्वस्थ रहें, क्योंकि तुम आत्मा में मजबूत हो। आप देखें, हमारी आत्मा समृद्ध होनी चाहिए, हमारा शरीर अच्छा रहे। हमारी आत्मा को हमारे शरीर और उससे जुड़ी हर चीज के लिए परमेश्वर के साथ संरेखित होना चाहिए। हमारे शारीरिक जीविका अच्छी तरह से बनाया जाना ईश्वर के साथ, वह यह है कि वास्तविक अनुक्रम जिसका हमें ध्यान रखना चाहिए। इसलिए बाइबल इस बात पर जोर देती है कि हमें अपने मन, शरीर, प्राण और आत्मा में परमेश्वर के सामने निष्कलंक या दोषरहित होना चाहिए। इफिसियों अध्याय पांच की सत्ताईसवीं आयत कहती है कि वह कलीसिया को अपने पास उपस्थित कर सकता है अपनी पूरी महिमा में, उसमें कोई दाग, झुर्री या कोई ऐसी चीज ना हो, ताकि वह पवित्र और निर्दोष हो। आप देखें कब परमेश्वर हमारी ओर संकेत करता है। पवित्रता, हमारी शुद्धता, वह हर तरह से सोच रहा है चर्च, क्योंकि हम उस चर्च का निर्माण करते हैं। अतः मैं प्रार्थना करता हूं कि पिता परमेश्वर की अद्भुत चमत्कारी कृपा से तेईसवीं महासभा के माध्यम से, जिसे हम प्रस्तुत करने में सक्षम हैं, ईश्वर को चर्च या शिलोह अपनी पूरी महिमा में, जिस पर कोई दाग या झुर्री या ऐसी कोई चीज ना हो। इसका मतलब है कि हम सबसे पहले एक व्यक्ति के रूप में, हमें सबसे पहले अपने विवाह में पवित्र होना चाहिए। एक अन्य श्लोक, प्रथम थिस्सलुनीकियों अध्याय तीन श्लोक तेरह, ताकि वह तुम्हारे दिलों को स्थिर कर सके। फिर से वह इशारा कर रहा है, सबसे पहले हमारे दिल का क्षेत्र, ठीक है, ताकि हम शारीरिक रूप से स्वस्थ हो सकें, या फिर हम दोष रहित बनाए जा सकते हैं, ताकि वह तुम्हारे हृदयों को स्थिर कर सके बिना दोष के, अपने परमेश्वर और पिता के सम्मुख पवित्रता में प्रभु यीशु के अपने सब पवित्र लोगों के साथ आने पर। दो पतरस अध्याय तीन पद चौदह, इसलिए हे प्रियो, जबकि तुम इन बातों की आशा करते हो तो यत्न करो कि तुम उसे मिलो। शांति से निष्कलंक और निर्दोष रहो।
भाइयों और बहनों, हम किन बातों की आशा करते हैं? दूसरे पतरस अध्याय तीन की तेरहवीं आयत में ऊपर की आयत कहती है, हम नए स्वर्ग की प्रतीक्षा कर रहे हैं और नई पृथ्वी कि यह संसार परमेश्वर की धार्मिकता से भर जाए। और मेरा मानना है कि इसी कारण से सभा के दौरान भी परमेश्वर के सामने खड़े हैं। क्या हम मेहनती हैं? उसके द्वारा पाया जाना शांति में, बेदाग और निर्दोष। इस समय हम किस काम में तत्पर हैं? आइए यह प्रश्न हम स्वयं से पूछें। एक और महत्वपूर्ण बात यह है कि व्यभिचार या शारीरिक व्यभिचार या मानसिक व्यभिचार आध्यात्मिक भ्रष्टाचार से इसका गहरा संबंध है। अब हमारे पास ये आधार है कि हमारे भौतिक जीवन के अच्छे होने के लिए हमारी आत्मा का अच्छा होना जरूरी है, है ना? लेकिन व्यभिचार का आध्यात्मिक भ्रष्टाचार से सीधा संबंध है या इसका उस पर सीधा प्रभाव पड़ता है। अतः जब व्यभिचार होता है तो हम आध्यात्मिक रूप से स्वस्थ नहीं हो सकते, शारीरिक और आध्यात्मिक दोनों रूप से। क्योंकि व्यभिचार का पाप न केवल हमारे शरीर को अशुद्ध करता है, लेकिन ये भ्रष्ट करता है, हमारी आत्मा को भ्रष्ट कर देता है। इसलिए प्रथम कुरिन्थियों अध्याय छह पद अठारह में ऐसे कहते हैं, क्योंकि और जितने पाप मनुष्य करता है वे सब देह के बाहर हैं, परंतु व्यभिचारी मनुष्य अपनी ही देह के विरुद्ध पाप करता है। और होशे के अध्याय पांच की आयत चार में भी कहा गया है कि उनके भीतर वेश्यावृत्ति की आत्मा है। और इसलिए पहला कुरिन्थियों अध्याय छह पद अठारह, दरअसल मनुष्य जो अन्य पाप करता है वह शरीर के बाहर होता है, परंतु व्यभिचारी मनुष्य अपने ही शरीर के विरुद्ध पाप करता है। और फिर श्लोक उन्नीस, ये एक ऐसा श्लोक है जिसे हम बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। इसमें कहा गया है कि आपका शरीर पवित्र आत्मा का मंदिर है, है ना? क्या तुम नहीं जानते कि तुम्हारा शरीर पवित्र आत्मा का मंदिर है जो तुम में बसा हुआ है, जो तुम्हें परमेश्वर से मिला है, और आप अकेले नहीं हैं? अक्सर इस श्लोक को देखें, आ हाँ, मैं पवित्र आत्मा का मंदिर हूं, है ना? लेकिन हमें यह जानना चाहिए कि परमेश्वर ने ऐसा क्यों कहा। क्या यह हिस्सा है अनैतिकता? ठीक है, यह व्यभिचार के बारे में है जिसकी ओर परमेश्वर संकेत कर रहा है। वह वह हमें याद दिलाता है कि हम उसकी पवित्र आत्मा के मंदिर हैं। अब यह हमें बताता है वह सच्चाई जिसे हमें कभी नजरअंदाज नहीं करना चाहिए कि हमारा शरीर क्या यह जहाज है आत्मा का? सही, क्योंकि यहां वह कहता है व्यभिचार मत करो, अनैतिकता से दूर भागो, ठीक है, क्योंकि यह आपके अपने शरीर के प्रति पाप है। क्यों? क्योंकि आप मंदिर या बर्तन हैं आत्मा की। किस तरह की आत्मा? पवित्र आत्मा। तो फिर हमारे अंदर कौन सी आत्मा है? सही? ठीक है, तो आइए इस श्लोक पर थोड़ा और विस्तार से चर्चा करें। क्योंकि तुम दाम देकर खरीदे गए हो, इसलिए परमेश्वर की महिमा करो।
आपके शरीर में, क्योंकि हम में, क्योंकि हम पवित्र आत्मा के पात्र हैं। और इसलिए आप कहते हैं, यह एक बहुत ही रोचक आयत है, पहला कुरिन्थियों अध्याय छह आयत तेरह से सत्रह है ना? तो इससे पहले कि हम देखते अठारह से बीस, तो जो पहले बताया गया है उससे हमें यह समझने में मदद मिलती है कि परमेश्वर क्या कहना चाह रहा है, है ना? यह कहकर कि आप पवित्र आत्मा के मंदिर हैं, हमारा उथला पवित्र आत्मा का मंदिर है। लेकिन भगवान ऐसा क्यों कह रहे हैं? यह हमें अनैतिकता के विरुद्ध चेतावनी देने के लिए है। प्रथम कुरिन्थियों अध्याय छह पद तेरह से सत्रह पूर्ववर्ती पद, यह बहुत स्पष्ट तथ्य है। खाना पेट के लिए बनाया गया था और भोजन के लिए पेट। पेट की रचना का उद्देश्य या कार्यक्षमता भोजन के लिए है, है ना? क्या यह सच नहीं है? हालांकि किसी दिन भगवान भी ऐसा ही करेंगे, ठीक है? लेकिन यहां भगवान का मुद्दा यही है। लेकिन आप यह नहीं कह सकते कि हमारा शरीर यौन संबंध के लिए बनाया गया है। अनैतिकता हमें अपने भौतिक शरीर के निर्माण के उद्देश्य के बारे में सोचने के लिए प्रेरित करता है। हमारा शरीर सिर्फ इसके लिए नहीं बनाया गया था। विशुद्ध आनंद, सही? यह यौन अनैतिकता के लिए नहीं बनाया गया है जैसे भोजन पेट के लिए बनाया गया था, सही? यहाँ परमेश्वर हमें बता रहे हैं कि वे प्रभु के लिए बनाए गए थे। वह कह रहा है कि मैंने तुम्हारा शरीर बनाया है, हमारे शरीर के बारे में। इसीलिए जब हम प्रार्थना करें शारीरिक रूप से स्वस्थ होने के लिए आंसू, हमारा पिता सुनता है आंसू के साथ। वह वास्तव में हमारे शरीर की परवाह करता है, वह वास्तव में हमारी शारीरिक भलाई की परवाह करता है। लेकिन वह कह रहे हैं कि हमें पहले यह जानना होगा कि आपका शरीर किस लिए बनाया गया है। श्लोक पंद्रह, क्या तुम्हें एहसास नहीं कि आपके शरीर वास्तव में मसीह के अंग हैं? हम अविभाज्य हैं प्रभु से। यदि कोई मनुष्य इस मनुष्य को ले ले तो उसका शरीर भी ले ले जो मसीह का अंग है, और इसे वेश्या से मिला दो या व्यभिचार में कभी नहीं। और क्या तुम नहीं जानते कि यदि कोई पुरुष किसी वेश्या के साथ जुड़ जाता है, क्या वह उसके साथ एक शरीर बन जाता है? क्योंकि शास्त्र कहता है कि दोनों एक में जुड़े हुए हैं। यह सच्चे विवाह के बारे में बात कर रहा है, जो कि विवाह का मूल सिद्धांत है, लेकिन आदम और हव्वा के साथ शुरू से ही। और इसीलिए श्लोक सत्रह कहता है, व्यक्ति जो प्रभु से जुड़ गया है उसके साथ एक आत्मा है। तो हम यहां शामिल हो गए हैं, यहां ग्रीक में कोलाओ है, शामिल हो गए। इसका अर्थ है एक साथ चिपकाया जाना। वे भाई बहन हैं। भगवान करे उसके द्वारा अनंत करुणा और क्षमा, भगवान करे हमें उससे चिपका दो, ताकि हमारे शरीर शुद्ध बन सकें और शुद्ध बने रहें, ताकि हम वास्तव में मसीह के शरीर की सेवा और निर्माण कर सकें।
हम कभी भी ऐसा कारण न बने जो मसीह के शरीर को भ्रष्ट या खंडित कर दे। तथास्तु, ठीक है। इसलिए मैं प्रार्थना करता हूं कि हमारे लिए भी यही प्रार्थना अनुरोध होना चाहिए। और यहाँ रोमियो अध्याय छह की तेरहवीं आयत हमें बताती है, अपने शरीर के किसी अंग को पाप की सेवा करने के लिए बुराई का साधन न बनने दें, बजाय अपने आप को पूरी तरह से परमेश्वर को सौंप दो, क्योंकि तुम मर चुके थे, लेकिन अब आपके पास नया जीवन में अपने पूरे शरीर को एक उपकरण के रूप में उपयोग करें। परमेश्वर की महिमा के लिए जो सही है वह करना। हमारा शरीर, इन निकायों, हमारी आंखें, नाक, होंठ, हमारे हाथ, हमारा हृदय, हमारे शरीर की हर चीज हमारे यंत्र हैं। धार्मिकता का हमें अपने होठों का प्रयोग करना चाहिए। किसी की मदद करना धर्मी बनने के लिए। भाइयों और बहनों, धार्मिकता का मतलब गलत और सही से नहीं है। धर्मी के बारे में है पर भरोसा। वह बहुमूल्य लहू जो यीशु ने हमारे पापों की क्षमा के लिए क्रूस पर बहाया, ताकि हम बन सकें, प्रभु के साथ सही संबंध स्थापित करें। यही धार्मिकता है, ठीक है? हमारे होंठ, हमारे शब्द, हमारे कर्मों को सेवा करनी चाहिए धार्मिकता के साधन के रूप में, ताकि हमारे होठों के माध्यम से, हमारे कर्मों के माध्यम से एक अन्य व्यक्ति परमेश्वर के साथ सही संबंध स्थापित किया जा सकता है। यह सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा है, ठीक है? और इस श्लोक से आगे यह अद्भुत सत्य निकलता है, हमारा शरीर साधन है अमर आत्मा के लिए। यह एक उपकरण है। मैं इस शब्द उपकरण को इस आधार पर परिभाषित करने जा रहा हूं, नेविन पार्क वर्णित, ठीक है? तो यहां परमेश्वर कहते हैं कि आप पवित्र आत्मा के मंदिर हैं, है ना? पवित्र आत्मा अमर है। अमर का अर्थ है कोई मृत्यु नहीं। तो शब्द साधन भी अंग के साथ विनिमय योग्य है, हमारे शरीर का अंग, ठीक है? कोरियाई भाषा में इसका मतलब है किकवान। और रेवरेंड नेविन पार्क ने वास्तव में इन शब्दों किकवान को चीनी अक्षरों में तोड़कर समझाया कि हमारा शरीर क्या है, कि हमारा मानव शरीर परमेश्वर की छवि का प्रतिनिधित्व करता है, ठीक है? तो यहाँ की इसका मतलब है बर्तन और क्वान इसका मतलब है कार्यालय में सम्मानजनक पद। यह शब्द वास्तव में इस सत्य को दर्शाता है कि हम, हमारा शरीर ईश्वर की इस अमर आत्मा का एक वाहन है, सही? और इसलिए हमारे पास यह सम्मानजनक स्थिति है, हमारे शरीर को खतरा है माननीय कार्यालय शामिल करने के लिए परमेश्वर की अमर आत्मा।
सही है, क्योंकि एक पतरस अध्याय एक आयत तेईस में लिखा है कि हमारे पास परमेश्वर का यह अविनाशी वचन है। सही। इसलिए हमें इस अमर आत्मा को बनाए रखने के लिए परमेश्वर के इस अमर वचन को, इस अविनाशी आत्मा को अंत में हमारा पात्र भी बनना होगा। अविनाशी हम, हमारा पात्र भी अविनाशी बनना चाहिए, हमारा पात्र हमारा शरीर बनना चाहिए अमर, क्योंकि हमारे पास अमर आत्मा है। तो आइए पिता को धन्यवाद दें हमें यह अमर शब्द देने के लिए। हमें और हम याद रखें कि पिता हमसे क्या चाहते हैं। हमारे शरीर को सुरक्षित रखें, शुद्ध और साफ करें और यीशु मसीह की सच्ची दुल्हन के रूप में तैयार हो गई। तो सप्ताह हमारा शरीर भी उस हकदार बन सकता है जहाजा परमेश्वर के अमर वचन के लिए स्वयं अमर बनकर। इसीलिए प्रथम कुरिन्थियों के अध्याय पंद्रह की आयत तिरपन में रूपांतरण के आशीर्वाद के बारे में बात करता है। यह नाशवान अवश्य लगाएं, अविनाशी। यह नश्वर अवश्य लगाएं, अमरता। और इसलिए हमारे शरीर के छुटकारे का एक दिन है, जैसा कि रोमियो अध्याय आठ की आयत तेईस हमें बताती है। तथास्तु। अब हम चौथे बिंदु पर आते हैं, जो सातवीं आज्ञा का उल्लंघन करने वालों का भाग्य है। अब बाइबल हमें बताती है कि व्यभिचार का जहर कितना शक्तिशाली है, और हम इस सूची पर चर्चा करेंगे जिसे रेवरेंड इवान पार्क ने अपनी सातवीं पुस्तक में शामिल किया है। पहला, व्यभिचार कितना शक्तिशाली है? यह हमारे अपने शरीर के विरुद्ध किया गया पाप है। ठीक है, यह सबसे बुरी चीज है जो आप अपने शरीर के लिए कर सकते हैं। पहला कुरिन्थियों अध्याय अध्याय छह अठारहवीं आयत, जैसा कि हमने पहले पढ़ा, यौन पापों से दूर भागो। अब यह केवल शारीरिक पापों का उल्लेख नहीं कर रहा है, है ना? क्योंकि यीशु मसीह द्वारा स्वयं सातवीं आज्ञा का सुसमाचार विस्तार, हम जानते हैं कि यह नियम हमारे हृदय, हमारे विचारों की गहराई पर भी लागू होता है। इसलिए शारीरिक और आध्यात्मिक दोनों तरह से यौन पापों से दूर रहें। कोई भी दूसरा पाप शरीर को इस तरह से स्पष्ट रूप से प्रभावित नहीं करता है, क्योंकि व्यभिचार आपके अपने शरीर के विरुद्ध एक पाप है। दूसरा, यह हमारी आत्मा को नष्ट कर देता है और अपमान, कलंक और अपूरणीय शर्म लाता है। नीतिवचन अध्याय छह श्लोक बत्तीस से तैंतीस। परंतु जो मनुष्य व्यभिचार करता है वह तो निहायत मूर्ख है, क्योंकि वह स्वयं को नष्ट कर देता है। वह घायल हो जाएगा और अपमानित होगा, उसकी शर्म कभी नहीं मिटेगी। क्या आप हमारे प्रति पिता की तड़प को महसूस करते हैं कि हम अपने शरीर, अपनी आत्मा और मन को पवित्र और शुद्ध रखें?
सही, क्योंकि अन्यथा हम स्वयं को नष्ट कर लेंगे। तीसरा, व्यभिचारी परमेश्वर के राज्य का वारिस नहीं हो सकता। जब हम शारीरिक और आत्मिक व्यभिचार करते हैं तो चाहे कुछ भी हो जाए, हम पिता के राज्य को देखने में सक्षम नहीं होंगे। प्रथम कुरिन्थियों अध्याय छह पद नौ से दस। क्या आपको यह एहसास नहीं है कि जो लोग गलत काम करते हैं परमेश्वर के राज्य के वारिस न होंगे? अपने आप को मूर्ख मत बनाओ। जो लोग लिप्त हैं, अब यहाँ एक सूची आती है, यौन पापों में या जो मूर्तियों की पूजा करते हैं, ये आध्यात्मिक व्यभिचार है, है ना? मैं व्यभिचार करता हूं, या पुरुष वेश्याएं हैं, या समलैंगिकता का अभ्यास करते हैं, या चोर, लालची लोग, शराबी या गाली गलौज करने वाले या घटिया लोग हैं। इनमें से कोई भी परमेश्वर के राज्य का वारिस नहीं होगा। गलातियों के अध्याय पांच की उन्नीस से इक्कीस तक की आयतों में भी यह सूची दी गई है। इन भयावह सूचियां। लेकिन मैं चाहता हूं, मैं चाहता हूं, मैं आपको पहले ही बता दूं कि हम भी कर रहे हैं। ये सब इसका हिस्सा है। ये केवल बात करना नहीं है। यहां व्यभिचार, जब तुम अपने पापी स्वभाव की इच्छाओं का अनुसरण करते हो, सही, अरमान, अपने पापों का प्रकृति, जब हम इसका पालन करते हैं, परिणाम बहुत स्पष्ट हैं। यौन अनैतिकता, अशुद्धता, कामुक सुख, मूर्ति पूजा, जादू टोना, यहां तक कि शत्रुता, झगड़ा करना, डाह करना, क्रोध का विस्फोट, स्वार्थी महत्वाकांक्षा, मतभेद, विभाजन, ईर्ष्या करना, नशे, जंगली पार्टियां और इस तरह के अन्य पाप। मैं आपको फिर से बता दूं, जैसा कि मैंने पहले भी कहा है, कि इस तरह का जीवन जीने वाला कोई भी व्यक्ति राज्य का उत्तराधिकारी बनना, हे प्रभु, भाइयों और बहनों, हम परमेश्वर के राज्य के वारिस हैं। हमें यह कभी नहीं भूलना चाहिए। हमें करने दो। वास्तव में जब तक हम जीवित हैं परमेश्वर के राज्य का आनंद लें। हमें सिखाया गया, परमेश्वर का राज्य वह स्थान नहीं है। हम तब जाएंगे जब हम मरेंगे या मरने के बाद, है ना? परमेश्वर का राज्य, जैसा कि यहोशू और कालेब हमें बताते हैं, उन्होंने कनान में प्रवेश किया, जीवित। परमेश्वर का राज्य एक ऐसा स्थान है जहां हम जाते हैं, देखते हैं, आनंदित होते हैं, जीवित रहते हैं। आमीन। यहीं धरती पर। सो जब हम इनसे अलग हो जाते हैं, मेरा मानना है कि पिता परमेश्वर हमें आशीर्वाद देंगे ताकि हम वास्तव में विरासत में प्राप्त करें और आनंद लें और देखें साम्राज्य परमेश्वर का, जैसा कि यीशु ने स्वयं नीकुदेमुस से कहा था। आइए हम याद रखें कि हम नए यरूशलेम के निर्माता परमेश्वर की आत्मा के लिए। यहाँ जिन चर्चों का प्रतिनिधित्व किया गया है वे बने परमेश्वर की आत्मा का निवास स्थान। ऐसा होने के लिए सभी प्रकार की मूर्खता को दूर करना होगा। प्रथम कुरिन्थियों अध्याय तीन पद सोलह से सत्रह। क्या तुम्हें एहसास नहीं है कि तुम सब एक साथ भगवान का मंदिर हैं और परमेश्वर का आत्मा तुम में रहता है?
अतः एक शिलोह के रूप में हमें यह सुनिश्चित करना चाहिए कि हम सभी मिलकर परमेश्वर के सामने निष्कलंक, दोष रहित, निष्कलंक हों। और मुझे आशा है कि तेईसवीं महासभा मेहनती होगी। हमें बनाए रखें ताकि हम प्रभु के सामने बिना किसी दोष और दाग के पाए जा सकें। सूर्य के लिए अगले साल। आमीन। परमेश्वर कहते हैं कि जो कोई इस मंदिर को नष्ट करेगा, परमेश्वर उसे नष्ट कर देंगे। और हम जानते हैं कि यह पाप कितना गंभीर है, है ना? क्योंकि परमेश्वर का मंदिर पवित्र है और तुम वह मंदिर है। तथास्तु। पांचवां, व्यभिचार गरीबी की ओर ले जाता है और व्यभिचारियों के हाथों बहुमूल्य जीवन की हानि। एक वेश्या के लिए होगा, तुम्हें गरीबी में ले जाऊंगा और किसी दूसरे आदमी की पत्नी के साथ सोने से तुम्हारी जान चली जाएगी। छठा, बाल्डल वृक्ष का अंतिम गंतव्य, अंतिम पांचवें के संबंध में यह मृत्यु का कक्ष है। केवल गरीबी ही नहीं, न केवल शर्म, लेकिन यह मौत के चैम्बर तक ले जाएगा। नीतिवचन अध्याय पांच श्लोक तीन से छह, इसमें लिखा है, व्यभिचारिणी स्त्री के होंठ मधु के समान मीठे और उसका मुंह तेल से भी अधिक चिकना होता है, लेकिन अंत में वह विष के समान कड़वी है, दो धारी तलवार की तरह खतरनाक। उसके पैर मौत की ओर बढ़ते हैं, उसके कदम सीधे कब्र की ओर जाते हैं, क्योंकि उसे जीवन के मार्ग की कोई परवाह नहीं है। लेकिन हमारे पिता सबकी परवाह करता है, हमारे जीवन पथ के बारे में। तथास्तु। इसके अलावा नीतिवचन अध्याय सात श्लोक सत्ताईस, उसका घर कब्र का रास्ता है, उसका शयनकक्ष मौत का अड्डा है। सातवां, व्यभिचारी को उसका दंड मिलेगा, या झील में उसका स्थान जो आग से जलता है और गंधक लाता है और शहर के बाहर होगा। शर्म की बात है। नतीजा व्यभिचार का। कायर, अविश्वासी, भ्रष्ट, हत्यारे, अनैतिक, जो लोग जादू टोना करते हैं, मूर्ति पूजक हैं और यहां तक कि झूठे भी हैं, उनका भाग्य जलती हुई गंधक की ज्वलंत झील में है। यह दूसरी मौत है। शहर के बाहर कुत्ते हैं जो जादूगर, अनैतिक यौनकर्मी, हत्यारे हैं, मूर्ति पूजक और वे सभी जो झूठ का जीवन जीना पसंद करते हैं। वही प्रकाशित वाक्य अध्याय बट। तो हम जानते हैं कि अंत में वहां यह बेबीलोन नामक महान वेश्या के विरुद्ध एक चेतावनी है। इसलिए प्रकाशित वाक्य के अध्याय सदानवे में अंत समय के बारे में बताया गया है। इसमें कहा गया है कि सात स्वर्गदूतों में से एक, जिन्होंने सात कटोरे उंडेले थे, मेरे पास आया और मुझसे बात की। तो ये तो सात कटोरे उंडेल दिए जाने के बाद की बात है। उसने कहा, मेरे साथ आओ, मैं तुम्हें न्याय दिखाऊंगा। वह महान वेश्या पर आने वाला है जो बहुत से जलों पर शासन करता है। और पांचवी कविता इसी अध्याय में कहा गया है, यह इस रहस्य को सुलझाता है कि महान वेश्या कौन है। नाम लिखा था उसके माथे पर, महान बाबुल। और वह कौन है? सभी वेश्याओं की मां।
ठीक है, लेकिन यह नए यरूशलेम के विपरीत है क्योंकि यह प्रकाशित वाक्य का सत्रहवां अध्याय है, है ना? तो सत्रह, अठारह और उन्नीस, बेबीलोन की महान वेश्या और उस पर न्याय, इसके विपरीत है परमेश्वर की दुल्हन नया यरूशलेम। तो अगर आप प्रकाशित वाक्य उन्नीस पर जाएं, आइए हम खुश और आनंदित हों और हम उसका आदर करें, क्योंकि मेमने के विवाह भोज का समय आ गया है और उसकी दुल्हन खुद को तैयार कर लिया है। पहनने के लिए सबसे बढ़िया शुद्ध सफेद लिनन दिया गया है, क्योंकि बढ़िया मलमल परमेश्वर के पवित्र लोगों के अच्छे कामों को दर्शाता है। और फिर प्रकाशित वाक्य इक्कीस आयत दो ये बताता है कि ये दुल्हन कौन है, है ना? मैंने पवित्र को देखा, शहर नया यरूशलेम, स्वर्ग से परमेश्वर के पास से दुल्हन की तरह उतरते हुए, उसके लिए खूबसूरती से तैयार। मैं प्रार्थना करता हूं कि हम याद रखें वह हमारे जीवन के हर पल में कि हम मेमने की दुल्हन हैं। हम, मैं नहीं, हम एक शिलोह के रूप में, हम प्रभु की कलीसिया के रूप में दुल्हन हैं। आइए हम रखें स्वयं को पवित्र, निष्कलंक और शुद्ध बनाएं। ठीक है, चलो मेहनती बने। परमेश्वर के पवित्र लोगों के अच्छे कर्मों को स्वीकार करें, क्योंकि यही एक तरीका है। खुद को खूबसूरती से तैयार करें और तैयार रहो के लिए शादी। मेरा मतलब है, क्या दुल्हन चुपचाप बैठे रहेंगे और कुछ नहीं करेंगे, है ना? शादी हो चुकी है और फिर हमारी बहन सिस्का की शादी भी बहुत जल्द सोलह अक्टूबर को हो रही है, है ना? मेरा मतलब है, वह अभी बहुत व्यस्त है, है ना? जो कोई भी शादी का इंतजार कर रहा है, दुल्हन बहुत व्यस्त होगी, बहुत मेहनती होगी खुद को तैयार करने के लिए। शीलोह वह दुल्हन बने। शीलो ऐसा हो, मेहनती दुल्हन ने खुद को सुंदर ढंग से तैयार किया। आमीन। तो अंततः पांचवां बिंदु, सातवीं आज्ञा का मुक्तिदायी ऐतिहासिक सबक। आइए बाइबल में इतिहास पर नजर डालें, ठीक है? और ये बात हम पर कैसे लागू होती है? अब यह व्यभिचार वास्तव में पहली बार शुरू हुआ या सातवीं आज्ञा का उल्लंघन ईडन गार्डन में शुरू हुआ। आदम का पाप यह सातवीं आज्ञा के उल्लंघन के समान था, ठीक है? जब आदम और हव्वा ने अच्छाई और बुराई के ज्ञान के वृक्ष का फल खाया तो उन्होंने उसके प्रति अपना हृदय खो दिया, है ना? लेकिन याद रखो, भगवान ने उन्हें पहले ही बता दिया था कि बगीचे के सभी पेड़, जैसा कि उत्पत्ति अध्याय दो श्लोक नौ और सोलह में कहा गया है, बगीचे देखने में पहले से ही मनभावन और खाने के लिए अच्छे थे। और जीवन का वृक्ष वह वृक्ष था जो मनुष्य को बुद्धिमान बनाता है, जैसा कि उत्पत्ति अध्याय तीन पद बाईस और नीतिवचन अध्याय तीन पद अठारह में कहा गया है। फिर भी अच्छाई और बुराई के ज्ञान का वृक्ष उन्हें बुद्धि का स्रोत प्रतीत हुआ। यह नहीं था। परमेश्वर ने कभी भी अच्छे और बुरे के ज्ञान के वृक्ष का उल्लेख ऐसे वृक्ष के रूप में नहीं किया जो खाने के लिए अच्छा होगा या उन्हें बुद्धिमान बनाएगा। उन्होंने गलत पेड़ चुना। क्यों?
इसका तात्पर्य यह है कि उनके दिल पहले से ही पेड़ के प्रति आकर्षित थे। आखिर उन्हें किसने बहकाया? सांप ने उन्हें बहकाया। तो लोग जो आध्यात्मिक या मानसिक रूप से जो लोग अपना हृदय परमेश्वर के अलावा किसी और चीज को देते हैं, व्यावहारिक रूप से व्यभिचार करना। इसलिए याकूब अध्याय चार की चौथी आयत कहती है, हे व्यभिचारिणियों, क्या तुम्हें एहसास नहीं है? संसार से मित्रता आपको परमेश्वर का शत्रु बनाती है। यह बहुत ही हृदय विदारक बयान है। चूँकि परमेश्वर हमसे बहुत प्रेम करता है और उस पर उसका कितना अधिक प्रेम है, तो परमेश्वर का हम पर जो प्रेम है उससे बड़ा और क्या प्रेम हो सकता है, है ना? कई बार हम खुद को ही अपना दुश्मन बना लेते हैं, हमारे पिता के उससे अधिक संसार से प्रेम करने से। तो मैं फिर कहता हूं, यदि आप विश्व के मित्र बनना चाहते हैं, आप खुद बनाइए परमेश्वर का शत्रु। आध्यात्मिक व्यभिचार, दुनिया के करीब होना, भगवान से ज्यादा। और यहां नए नियम में, क्योंकि यह बार बार टूट जाता है कि हमारा दूल्हा हमारा इंतजार कर रहा है, और हमारा दूल्हा कौन है? यीशु। इसलिए नया नियम यीशु को हमारे दूल्हे के रूप में पेश करता है। सही? काना में विवाह भोज के वृत्तांत के द्वारा प्रेरित यूहन्ना यीशु का परिचय देता है, एक सच्चे दूल्हे की तरह जो शराब छोड़ देता है, है ना? और यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला भी अपना परिचय दूल्हे के मित्र के रूप में देता है, जबकि यह स्पष्ट किया गया है कि जो दुल्हन को अपनी पत्नी के रूप में स्वीकार करता है वही दुल्हा है, जो कि यीशु मसीह है, है ना? और साथ ही यीशु स्वयं मत्ती अध्याय 25 पद 1 से 30 में कहते हैं, इस दृष्टांत में कहा गया है कि यीशु जैसे संत उसके दूसरे आगमन की तैयारी करते हैं। किसके लिए? दस कुंवारियां जो दूल्हे से मिलने गईं, है ना? तो आइए हम व्यस्त रहें और उत्साह से भर जाएं, क्योंकि हम अपनी शादी की तैयारी कर रहे हैं। तथास्तु। और अंतिम दिनों में, ठीक है, एक मेमना और एक लाख चौवालीस हजार हैं, और उन्हें इस प्रकार परिभाषित किया गया है, लोग जो स्त्रियों के साथ अशुद्ध नहीं हुए हैं। जैसा कि प्रकाशित वाक्य अध्याय कारावे आयत चार में कहा गया है, ये वे लोग हैं जो स्त्रियों के साथ अशुद्ध नहीं हुए। इसका मतलब है कि उन्होंने खुद को पवित्र रखा है या शुद्ध कुंवारी। ये वे लोग हैं जो मेमने के पीछे चलते हैं जहां कहीं वह जाता है। ये लोग मनुष्यों में से परमेश्वर और मेमने के निमित्त प्रथम फल होने के लिए मोल लिए गए हैं। वे ज्येष्ठ पुत्र हैं, है ना? कल की महासभा का उद्देश्य परमेश्वर के सम्मुख उसके ज्येष्ठ पुत्र के रूप में खड़े होना है। और वही अध्याय चौदह जो एक लाख चौवालीस हजार की बात करता है, उनका आगे वर्णन इस प्रकार भी करता है कि ये पवित्र लोग धैर्यपूर्वक उत्पीड़न सहते हैं, उसकी दस आज्ञाओं, उसके आदेशों का पालन करके और यीशु में अपना विश्वास बनाए रखकर।
वे जानवर की पूजा नहीं करेंगे और अंत तक परमेश्वर की आज्ञा और यीशु में अपने विश्वास को बनाए रखेंगे। तो यह सब प्रकाशित वाक्य के उन्नीसवें अध्याय में बताया गया है। ये मेमने का विवाह है, है ना? तो यह नीचे चला जाता है। प्रकाशित वाक्य 19 पद 7 पद 8 में मेमने का विवाह आ पहुँचा है और उसकी दुल्हन ने अपने आप को तैयार कर लिया है। यह उसे दिया गया था। खुद को अच्छे कपड़े पहनाना, लिनेन उज्जवल और साफ, परंतु वह उत्तम मलमल पवित्र लोगों के धर्म के काम है। मैं प्रार्थना करता हूं कि आप देखें, पोशाक दी जाती है। हम इसे स्वयं नहीं बनाते हैं। मई पिता, हमें वस्त्र पहनाओ कल यीशु मसीह के साथ, और हम हमेशा अपने लिनन को यीशु मसीह के खून से उज्जवल और साफ रखें, जैसा कि हम प्रकाशित वाक्य के सत्रहवें अध्याय से सीखते हैं। तथास्तु। अतः निष्कर्ष यह है कि जो लोग यीशु को दूल्हा स्वीकार नहीं करते, सभी आत्मिक व्यभिचार कर रहे हैं, और हमने इसके विनाशकारी परिणाम देखे। सभी को यह सत्य मालूम हो, हमारे प्रभु यीशु की दुल्हन पश्चाताप करना और पुनः स्थापित किए गए आध्यात्मिक व्यभिचार या शारीरिक व्यभिचार से, ताकि उन्हें नए यरूशलेम के इस खूबसूरत पवित्र निर्माण खंड में पुनः स्थापित किया जा सके। मैं सोचता हूं कि यही हमारा मिशन है। तो अब क्षमा करें कि इसमें इतना समय लग गया। मैं आज सब कुछ समाप्त करना चाहता था क्योंकि आज का अंतिम अध्ययन है। तो सातवीं प्रतिबद्धता का निष्कर्ष। और जब हमने सातवीं प्रतिबद्धता का अध्ययन करना शुरू किया तो मैंने यह प्रश्न पूछा, यह भगवान कौन है? हमें कानून कौन देता है? हमें एक कानून देकर वह यह घोषणा कर रहे हैं कि मैं आपकी पूरी जिम्मेदारी लूंगा और आपको अंतिम गंतव्य तक ले जाऊंगा। और साथ ही वह मांग करता है कि कि हम यह जान लें कि यह परमेश्वर कौन है, अस्पष्ट रूप से नहीं बल्कि बहुत स्पष्टता से। जब हम पिता परमेश्वर को पुकारते हैं तो हमें यह पुकारते समय अस्पष्ट नहीं होना चाहिए कि ओह, यह पिता परमेश्वर कौन है। हमें अपने पिता को जानना चाहिए, जैसे हम अपने भौतिक पिता और भौतिक माता को जानते हैं जिन्होंने हमें जन्म दिया है।
आप क्या सोचते हैं?
उसका चरित्र कैसा है, सही? और इसलिए जैसे जैसे हम उसे जानने लगते हैं, हमें उससे प्रेम करने में सक्षम होना चाहिए, क्योंकि जितना अधिक हम उसे जानेंगे उतना ही अधिक हम इस अत्यधिक प्रेम को महसूस करेंगे जो उसने हमारे लिए रखा है। तो फिर यशायाह के अध्याय चौवन की पांचवी आयत में यह परमेश्वर कौन है? जब हम सातवीं आज्ञा का अध्ययन करते हैं, हम देखते हैं वह है कि हमारे पति हैं, हमारे निर्माता। यशायाह चौवन पद पांच। तो जैसा कि हम अध्ययन करते हैं, सभी के बारे में विवरण, व्यभिचार, और विशेष रूप से आज हम आध्यात्मिकता में डूबा व्यभिचार। हम बहुत चिंतित हो सकते हैं या उदास महसूस कर सकते हैं। हम सभी किसी से अलग नहीं हैं। लोग सही या एक तरह से या अन्य रूप में वेश्याएँ। हमारी वेश्यावृत्ति के माध्यम से ये क्या काम करता है? यह है कि हमने सिर्फ अपने आप को ही अशुद्ध नहीं किया है, लेकिन एक निकाय के रूप में, यीशु शीलो के संपूर्ण शरीर के रूप में, कभी-कभी हमने अपवित्र किया होगा हमारा समूह। इस तरह हम इसके परिणाम बहुत ही बारीकी से देखते हैं, बड़ा और गंभीर। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं, हमें चिंता नहीं करनी चाहिए, क्योंकि बाइबल में एक विशिष्ट दृश्य है जहां यीशु माफ कर सबसे खराब प्रकार का व्यभिचारी कृत्य, और मुझे विश्वास है कि आपको और मुझे क्षमा कर दिया गया है। उसी तरह से आइए हम सब यूहन्ना के अध्याय आठ को पढ़ें। यूहन्ना अध्याय आठ। शास्त्री और फरीसी एक स्त्री को व्यभिचार में पकड़कर लाए और उसे कोर्ट के बीच में खड़ा कर दिया। कितना अपमानजनक है, ये औरत कितनी डरावनी होगी। और ये लोग उसे लाया और उसे नीचे फेंक दिया। शिक्षक ने कहा, यह महिला पकड़ी गई है व्यभिचार के कृत्य में ही। ऐसा कुछ भी नहीं है जो आप कर सकें इस मौत की सजा से बचने के लिए। पांचवीं आयत में लोगों ने कहा कि अब व्यवस्था में मूसा ने हमें ऐसी औरत को पत्थर मारने की आज्ञा दी थी। कानून बहुत स्पष्ट है। तो फिर आप क्या कहते हैं? वे यह बात उसे परखने के लिए कह रहे थे ताकि उस पर आरोप लगाने का कोई आधार मिल जाए, लेकिन इसके बजाय यीशु नीचे झुका और इस उंगली से जमीन पर लिखा। याद करना, भगवान ने केवल एक बार ही लिखा है पत्थर की पट्टिका पर अपनी उंगली से, और ये दस आज्ञाएँ मूसा के माध्यम से दी गई थीं। और यह बहुत उल्लेखनीय है कि यीशु अब नीचे झुकता है और अपनी उंगली से स्वयं भगवान की उंगली जमीन पर लिखता है, नया आदेश, नई आज्ञा। सातवीं आयत। लेकिन लोग इसे नहीं समझते। परंतु जब उन्होंने उससे पूछना जारी रखा, वह सीधा खड़ा हुआ और उनसे बोला, वह तुम में से कौन निष्पाप है? वह सबसे पहले उस पर पत्थर फेंके। और फिर वह नीचे झुका और दूसरी बार जमीन पर लिखा, तुम्हारे बीच में कौन निष्पाप है? क्यों? क्योंकि कानून हमें बताता है, दस हुक्मनामे हमें बताता है कि हम सभी पापी हैं, एक या दूसरे तरीके से।
जब यीशु ने यह घोषणा की, जब उन्होंने यह सुना तो वे एक एक करके बाहर जाने लगे। सबसे पहले बड़े लोग, और वह अकेला रह गया, और महिला जहां वह थी केंद्र में। आसपास और कोई नहीं है। जब आसपास कोई नहीं था तब यीशु ने यह कहा, ऊपर सीधे। यीशु ने उससे कहा, हे स्त्री, वे कहाँ हैं? क्या किसी ने आपकी निंदा नहीं की? तो महिला कहती है, नहीं प्रभु। और यीशु ने कहा, मैं आपकी निंदा भी नहीं करता। जाना अब से पाप अब और नहीं। यीशु ने जमीन पर क्या लिखा? उनकी उंगली का अर्थ है कि यह दस आज्ञाओं के बारे में है। उसने ऐसा दो बार किया। नई आज्ञा, नया करार, ये सब प्यार के बारे में है और क्षमा। मैं प्रार्थना करता हूं कि हमारी सेवकाई निंदा की सेवकाई ना हो, या गलती ढूंढना या ढूंढना एक दूसरे की नग्नता, क्योंकि हम सब हैं। लेकिन आइए हम एक दूसरे को ढकने वाले बने। आइए हम मेल मिलाप की सेवकाई में मेहनती बने, जैसा कि यीशु ने हमसे साझा किया, जैसे यीशु ने हमारे पापों को क्षमा किया, हमारी सारी शारीरिक और आध्यात्मिक व्यभिचार जो हमने कभी किया है। और ये प्यार, इच्छा हमें मजबूत बनाओ ताकि हम फिर कभी पाप न करें। सही? तो प्रिय शिलोह, क्या हम नए यरूशलेम के निर्माण के लिए तैयार हैं? यीशु मसीह का शरीर, सच्चा एक व्यक्ति, सही? बाइबल के अनुसार पुरुष के रूप में और एक पत्नी एक व्यक्ति के रूप में एक साथ जुड़े, यीशु के रूप में और हम एक शिलोह के रूप में, हम मसीह के शरीर के रूप में एक साथ मिलकर उस एक व्यक्ति का निर्माण करें, स्वयं को शुद्ध एवं पवित्र रखकर, अपनी शादी को पवित्र बनाए रखकर, और निंदा नहीं, लेकिन एक दूसरे के साथ साझा करना, वही प्रेम जो यीशु ने हमारे प्रति दिखाया, जैसा कि उसने व्यभिचार में पकड़ी गई एक स्त्री की ओर दिखाया था, ताकि एक साथ हम पाप करने के लिए प्रेरित और मजबूत होंगे। नहीं, तथास्तु। तो आओ हम वेश्यावृत्ति के बेबीलोन से बाहर निकलें। नए के लिए अंतिम दिनों में एक नया यरूशलेम होगा जो यीशु की दुल्हन है, लेकिन वहां बेबीलोन भी है, वेश्याओं की मां। हम ये करने जा रहे हैं और यह नहीं। तथास्तु। तो अंतिम श्लोक, प्रकाशित वाक्य अध्याय चार का श्लोक। आइए हम परमेश्वर को उसकी कलीसियाओं से बात करते हुए सुनें और इस संदेश को अपने आसपास सभी लोगों तक साझा करें। आइए इसे एक साथ पढ़ें। तभी मैंने स्वर्ग से एक और आवाज सुनी जो उसे दूर बुला रही थी, महान बेबीलोन, महान वेश्या, मेरे लोग, उसके पापों में भाग न लें, या फिर तुम्हें भी उसके साथ दंड दिया जाएगा। तो आइए हम खुद को तैयार करें एक नए यरूशलेम के रूप में, पति यीशु मसीह के लिए सजी दुल्हन। आज हमारे अध्ययन में शामिल होने के लिए धन्यवाद। शालोम। हमें प्रार्थना करनी चाहिए।
हे पिता परमेश्वर, हम क्या हैं? आप इसे साझा कर रहे हैं। इस अनमोल वचन को अपने साथ रखें। ये बहुत सघन है और इनमें से कुछ को पहचानना बहुत कठिन है। अपने दिल में रखना या सुनना, क्योंकि व्यभिचार एक बहुत ही संवेदनशील विषय है पिताजी। लेकिन जैसा कि आप इस शक्तिशाली प्रकाश को फैलाओ, पवित्र आत्मा का शक्तिशाली प्रकाश हम पर बरस रहा है, ताकि हम महसूस कर सकें और देख सकें कि हम कितने गंदे और कितने, हम तुम्हारे सामने कितने अपवित्र हैं। हे पिता, हमें एक साथ हाथ मिलाकर सच्चा पश्चाताप करने में मदद करें, क्योंकि कल शीलो तुम्हारे सामने शुद्ध कुंवारियों के रूप में खड़ी होगी। लेकिन केवल इसलिए क्योंकि आपने यह विशेष पवित्र वस्त्र जो यीशु मसीह है, हम पर डाला गया है। विश्वास के द्वारा आज आइए हम इस दिन को स्वयं पर और एक दूसरे पर इस आध्यात्मिक वस्त्र को पहनने में व्यतीत करें, ताकि हमारी सभी खामियां छिप जाएं और ढक जाएं और हम सब मिलकर अपने सच्चे पति, अपने निर्माता के इस अद्भुत प्रेम की प्रशंसा कर सकते हैं और इस नए आने वाले वर्ष में मेहनती बने। घोषित करना कि हम नए यरूशलेम के निर्माता हैं, कि हम शुद्ध रहेंगे और इस शब्द को पुनः जिएं, ताकि हम लोगों को बेबीलोन से बाहर निकाल सकें और उन्हें इस नए यरूशलेम में शामिल होने और इसे बनाने में सहायता करें, ताकि हम मिलकर आपके राज्य का विस्तार कर मेरा मानना है कि यह हमारे चर्च का एक मिशन है और यह एक मिशन है शीलो का, जो शांति लाता है, परमेश्वर की प्रसन्न इच्छा को पूरा करता है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हम प्रार्थना करते हैं कि यह वचन प्रत्येक संत को सशक्त बनाएगा, जो संघर्ष करता है, जो तरसता है, आपके वचन के अनुसार जीवन व्यतीत करना। यीशु के नाम में हम प्रार्थना करते हैं, तथास्तु।